हेलो, नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं Vijay BansalMath lecturer, government senior secondary school Chandpura, Jakhal block, district Fatehabad से, हरियाणा एजुकेशन डिपार्टमेंट। आज हम अपनी मैथ की क्लास के अंदर कुछ सीखेंगे। हाँ जी प्यारे बच्चों, आज हम जो पढ़ेंगे class 10th का हमारा, हम जो एक्सरसाइज 8.4 कर रहे हैं त्रिकोणमिति, ठीक है, उसी के आगे क्वेश्चंस देखेंगे हम, उसी के बारे में आगे पढ़ेंगे। इसके अंदर आज सबसे पहले हम इसकी जो पिछली वीडियो के अंदर हम सर्वसमिकाओं के बारे में पढ़ चुके हैं, सभी नियमों के बारे में पढ़ चुके हैं। आज हम सबसे पहले इसके उदाहरण देखते हैं, ठीक है। उदाहरण नंबर 12 हम पिछली वीडियो के अंदर कर चुके हैं और पहले 3 क्वेश्चन किए थे उसी से जुड़े हुए हमने। तो आज हम उदाहरण नंबर 13 से शुरू करेंगे और क्वेश्चन नंबर 4 से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। उदाहरण नंबर 13 के अंदर देखिए हमें क्या दे रहा है ये 13 उदाहरण में हमें क्या दिया इसने, आपको कह रहा है सिद्ध कीजिए secant A 1 minus sine A into secant A plus tangent A is equal to 1, ठीक है। आप इन सभी क्वेश्चनों को करने के लिए एक छोटा सा नियम ही दिमाग के अंदर बना के रखें। सबसे पहला कंसेप्ट जो हम मोस्टली करने की कोशिश करेंगे, सभी त्रिकोणमितीय अनुपातों को साइन और कोस के अंदर बदलने की कोशिश करते हैं, ठीक है। दूसरा हम इसके अंदर करने की क्या कोशिश करेंगे सभी क्वेश्चनों के अंदर, यही नियम आपका सभी क्वेश्चनों पर लागू होकर सभी क्वेश्चनों को ही सॉल्व कर देगा, जिससे हमारे किसी क्वेश्चंस के अंदर कोई प्रॉब्लम भी नहीं रहेगी हमारी और क्वेश्चन बड़ी आसानी से सॉल्व होते चले जाएँगे। साइन ए कोस ए, अब इसी के साथ हमारे पास दूसरा स्टेप क्या होगा, अगर आपका उनका कोई एलसीएम बनता है तो एलसीएम ले लेंगे, ठीक है। किसी फॉर्मूले का यूज़ होता है तो फॉर्मूले का यूज़ कर देंगे, ठीक है। और तीसरा स्टेप, आपकी उसके अंदर कुछ कटिंग होकर मल्टीप्लाई या काटना, हम यूँ कहें कि कैंसल्स कर रहे हैं, हम डिवाइड के अंदर है कुछ कैंसिल हो सकते हैं या कोई फार्मूला अप्लाई होता है, ठीक है। हमारे पास पहले ही सर्वसमिका के ऊपर आधारित फार्मूले होंगे, उसी के आधार पर हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। कैसे ये देखने के अंदर बड़े ही अजीबोगरीब से पॉइंट लग रहे हैं हमें, जो मैंने बताया आपको, लेकिन क्वेश्चन में देखते हैं हम किस प्रकार से बड़े ही आसानी से हमको सॉल्व करते चले जाएँगे। जैसे आप इसकी लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं, ठीक है, secant A into one minus sine A into secant A plus tangent A. आपका पहला स्टेप, आप साइन कोस में बदलेंगे। सेकेंड आपके पास वन बाई कोस होता है, कोस का उल्टा होता है ये, साइन आपका ये ऑलरेडी पहले ही साइन में है, ठीक है, और सेकेंड आपके पास वन बाई कोस हो गया और टेंजेंट साइन बाई कोस हो गया, ठीक है। अब हमारे पास ये तो वन बाई कोस ही रहेगा। मैंने आपको कहा कि लघुत्तम लेंगे, लघुत्तम लेने के लिए यहाँ जो कंसेप्ट बन रहा है आपके पास, ये ब्रैकेट बन रही है, इसी ब्रैकेट के अंदर लघुत्तम लिया जा सकता है, तो हम यहाँ ही लघुत्तम लेंगे इस ब्रैकेट के अंदर। आप क्योंकि दोनों का हर देखें कोस है तो कोस लघुत्तम हो जाएगा दोनों का, कॉस और ऊपर वन प्लस साइन ए।
ठीक है, लघुत्तम लिया आपने, उसके बाद फॉर्मूला अप्लाई हो रहा है। पहला स्टेप आपने साइन कोस की फॉर्म में बदला, दूसरा स्टेप आपका लघुत्तम ले सकते हैं या कोई फार्मूला अप्लाई हो। तो यहाँ लघुत्तम बन रहा था, पहले लघुत्तम ले लिया, फिर फार्मूला बन रहा है A minus B A plus आपके पास one minus sine square A, ठीक है, A minus B A plus B का फॉर्मूला लगा लिया, one minus sine square A, और कोस ए इंटू कोस ए हमारे पास क्या होगा, कोस स्क्वायर ए, ठीक है। ऊपर वन माइनस साइन स्क्वायर ए हमारी पहली सर्वसमिका से क्या बनता है, कोस स्क्वायर ए बटा में कोस स्क्वायर ए, आपके दोनों आपस में कट गए, क्या आ गया वन, और यही आपको प्रूफ करना था यहाँ पर, that means बराबर में right hand side. Clear. Number fourteen, इसके अंदर हमें क्या दिया गया है, ठीक है, हमें प्रूफ करना है कि cot A minus cos A upon cot A plus cos A, हमें बराबर प्रूफ करना है cosec A minus one upon cosec A plus one, ठीक। अब हम क्या करते हैं, इसकी लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में सबसे पहले आप यही लिखते हैं cot A minus cos A upon cot A plus cos A. तो आप आपने लिखा, हमारा फॉर्मूला टेक्निक क्या कहती है कि सबसे पहले आप साइन कोस की फॉर्म के अंदर ही बदल लें। आपने साइन कोस की फॉर्म के अंदर बदला इसको, ये क्या हो गया, cos by sine A minus cos A, ठीक है, और नीचे क्या हो गया, cot cos A by sine A plus cos A. हमें जो प्रूफ करना है, हम यहाँ पर लघुत्तम लेते हैं, लेकिन हमें जो प्रूफ करना है उसके अंदर हमें आपको कॉस नहीं चाहिए, तो यहाँ से ऊपर और नीचे से कॉस कॉमन निकल सकता है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर कॉस कॉमन ले लेते हैं। ऊपर से कॉस कॉमन लिया तो वन बाई साइन रह गया अंदर माइनस वन, और अपॉन में कॉस कॉमन लिया तो one by sine A plus one रह गया। आपके पास कॉस से कॉस कट गया, और वन बाई साइन हमारे पास क्या होता है, ठीक है, cosec A minus one, one by sine cosec A plus one, that means right hand side, ठीक है, ये आपके पास आपका प्रूफ हो जाता है कंसेप्ट। उसके बाद हमारे पास एग्जाम्पल नंबर पंद्रह, हम एग्जाम्पल नंबर पंद्रह को बाद में क्वेश्चन नंबर हमारे पास पाँच के पाँचवें भाग की तरह ही है, ठीक है, हम उसके साथ करेंगे इसको जब हम पांचवा भाग कर रहे होंगे। अभी फ़िलहाल हम क्या करते हैं, एक्सरसाइज के क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन के बाद हमारा एक ही एग्जाम्पल रह गया, वो देखें क्वेश्चन नंबर चार, इसका पहला भाग हमें क्या दे रहा है ये, nine sec square A minus nine tan square A, आपने नाइन अगर दोनों में से कॉमन निकलता है तो sec square A minus tan square A nine sec square minus tan square, ये हमारे पास किसकी वैल्यू होती है? वन की, ठीक है। तो that means हमारा आंसर क्या आ जाएगा? नाइन। आपको ये क्वेश्चन जो फोर्थ दिया गया है ऑप्शन में है, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखिए नाइन आपका कहाँ से कौन सा ऑप्शन बन रहा है? बी, ठीक है। तो that means इसका आंसर हमारे पास क्या बन जाएगा? ऑप्शन बी, ठीक है। इसके बाद हम इसका सेकंड भाग देखते हैं कि सेकंड भाग में क्या दे रहा है अभी हमें। आपको दिया गया है one plus tan A tan theta. Theta डालना बिल्कुल ईजी है, जीरो डालकर बीच में आप माइनस का निशान सा डाल दें तो वो थीटा की तरह बन जाता है। Into secant theta one plus cot theta minus cosec theta. One tangent हमारे पास क्या होता है? साइन बाई कोस, और कोसेक क्या होता है? One by cos. One plus cot क्या होता है? साइन बाई कोस, और कोसेक क्या होता है? One by sine. आगे देखते हैं हम, हमने साइन कोस की फॉर्म के अंदर बदला, उसके बाद हम इनका लघुत्तम लेंगे। तीनों का ही लघुत्तम आपका कोस बन सकता है, और यहाँ तीनों का लघुत्तम आपके पास, सॉरी यहाँ हम कोट की वैल्यू गलत लिख गए, कोट साइन बाई कोस नहीं कोस बाई साइन होता है, ठीक है। ये टेंजेंट होता है आपका, टेंजेंट के कंसेप्ट के अकॉर्डिंग लिख गए हम कोस बाई साइन, ठीक है। लघुत्तम आपका साइन हो जाएगा, आपके पास इनका लघुत्तम कोस को एक से भाग किया कोस, कोस को एक से गुना किया cos theta plus sine theta minus एक, यहाँ आपके पास sine theta plus cos theta minus एक, ये बन जाएगा। उसके बाद अगर मैं इसको पूरे को ए मान लूँ, ये बी, तो ए माइनस बी, ठीक है, ये सॉरी माइनस नहीं प्लस का साइन है यहाँ पर, और ये ए माइनस बी, ठीक है। तो हमारे पास क्या हो जाएगा? A plus B, A minus B, A square minus B square, मतलब ऊपर क्या आ गया आपके पास? Sine theta plus cos theta की होल स्क्वायर माइनस वन, क्योंकि वन की होल स्क्वायर तो वन ही बनेगा, और नीचे आपके पास क्या हो जाएगा? कॉस थीटा साइन थीटा, ये दोनों ही गुना में आ जाएंगे। ऊपर आप इनका फॉर्मूला खोल देते हैं ए प्लस बी की होल स्क्वायर का, तो क्या बनेगा? A square plus B square plus two A B minus one आपके पास है ही, अपॉन में कॉस थीटा और साइन थीटा ये है। अब sine square plus cos square ये एक के बराबर होता है, तो आप इसको डायरेक्ट एक से काट सकते हैं क्योंकि माइनस एक है हमारे पास, ठीक है। और दूसरी तरफ क्या बचा अब हमारे पास, ऊपर क्या बचा? दो sine theta into cos theta, और अपॉन में क्या है? कॉस थीटा साइन थीटा, ये कट गया हमारे पास, आगे पीछे लिखे हुए हैं कोई फर्क नहीं है, दो। तो अगर ऑप्शन में आप चेक करेंगे तो क्या ऑप्शन बन रहा है आपके पास? सी।
ठीक है, आपका ये सी ऑप्शन बन जाता है, उसके अकॉर्डिंग आप सॉल्व कर सकते हैं। <clears throat> इसके अंदर आप चाहें तो वैल्यूज़ को किसी एंगल पर भी निकाल सकते हैं, क्योंकि हमें ऑप्शन थे, आप पूरा क्वेश्चन सॉल्व करना ज़रूरी नहीं था, लेकिन अगर ये ऑप्शन ना हो तो आपको इसी ढंग से क्वेश्चन को सॉल्व करना है, इसलिए मैंने ऐसे सिखाया आपको। अब दूसरा, अगर आप चाहें तो वैल्यू के अकॉर्डिंग भी सॉल्व कर सकते हैं। मैं आपको दूसरा मेथड सिखा रहा हूँ इसका, ठीक है। पहले चलो इसके सभी क्वेश्चंस हम जो करते हैं इस ढंग से ही सॉल्व करने सीखते हैं, फिर आपको शॉर्टकटली कैसे हम इसको कर सकते हैं वो भी हम देखेंगे। तीसरा भाग देखें, आपको क्या दिया गया है, secant A plus tan A into one minus sine A. Sec आपके पास क्या होता है, वन बाई कॉस, और टेन क्या होता है, sine by cos into one minus sine A. ठीक है, आपके पास कॉस ऑप्शन आ गया, one plus sine A, LCM लिया इनका आपने, ठीक है ना, तो पर one minus sine A, A plus B A minus B, तो A square minus B square, one minus sine क्या हो गया आपके पास, कोस स्क्वायर हो गया अपॉन कोस ए, ये आपके पास कट गया, बचा क्या, कॉस ए। ठीक है, और कॉस ए आपके पास कौन सा ऑप्शन बन रहा है हमारे पास, ऑप्शन डी। ठीक है, वैसे जहां हमें वैल्यूज दी गई हों वहीं पर हम एंगल वाला फार्मूला अप्लाई करते हैं जो हम करेंगे, लेकिन इसके ऊपर भी अगर हम अप्लाई करते हैं तो क्या देखना पड़ता हमें स्पेशल इसके अंदर, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। देखते हैं, जैसे आगे देखिए हम, आपके पास क्या है, one plus tan square A upon one plus cot square A. One plus tan क्या होता है आपके पास, सेक का वर्ग हो गया, और वन प्लस कोट कोसेक का वर्ग हो गया। ठीक है, सेक आपके पास कोस का उल्टा होता है और कोसेक आपके पास साइन का, तो ये आपका पलट जाएगा। साइन बटा में कोस हमारे पास क्या होता है, टेन, तो टेन का वर्ग आ गया ये हमारे पास, मीन्स बराबर में हमारा ये ऑप्शन कौन सा बन जाएगा, डी। ठीक है, डी ऑप्शन हो गया हमारे पास। <clears throat> अब इन्हीं क्वेश्चंस को हम देखते हैं अपनी दूसरी विधि से, हम उसको किस ढंग से सॉल्व कर सकते हैं दूसरी अन्य विधि के द्वारा, उसके बारे में बात करेंगे हम। यहाँ देखते हैं, जैसे इन्हीं चार चौथे क्वेश्चंस को ही हम कर रहे हैं अपने मान का प्रयोग करके। जैसे आपको दिया गया है, इसमें सबसे बेस्ट रहता है कि आप हमेशा कोण का मान 45 भरें। पहला दिया गया है नौ सेक्स के ए माइनस नौ टेन का स्क्वायर नहीं, आप 45 पर मान निकालते हैं। <clears throat> इसमें आपको 45 क्योंकि सबसे ज़्यादा इजी ये रहता है कि आपको याद करना कुछ मैक्सिमम नहीं पड़ता।
इसमें क्या है आपको पता है, साइन पैंतालीस और कोस पैंतालीस दोनों का मान कितना होता है, एक बटा दो। साइन का उल्टा कोसेक पैंतालीस और कोस का उल्टा सेक पैंतालीस, इसका मान इसका उल्टा कितना हो गया, दो। तो वर्गमूल का या बिना वर्गमूल का कोई भी चक्कर इसके अंदर, सॉरी वर्गमूल दो, ठीक है, और ये वर्गमूल आ जाएगा तो वर्गमूल के अंदर हमारे पास इसका उल्टा हो गया, क्योंकि वैल्यू हमारी डायरेक्ट याद हो जाती है। और टेन और कोट पैंतालीस का जो मान है हमारे पास, ठीक है, वो कितना होता है, एक। जैसे सेक पैंतालीस का देखना है तो वर्गमूल दो का वर्ग माइनस नौ गुना एक का वर्ग, तो नौ गुना दो माइनस नौ गुना एक, that means अठारह माइनस नौ बराबर में नौ। आपका ये आंसर आना चाहिए, कौन सा ऑप्शन है, बी। ठीक है, आप किसी भी एंगल पर निकालेंगे आपके पास आपके क्वेश्चंस का आंसर तो बनेगा ही बनेगा ही। ठीक है, ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन का आंसर नहीं बनेगा। दूसरा क्वेश्चन देखिए हम, आपको दिया गया है one plus tan theta plus secant theta into one plus cot theta minus cosec theta. अब यहाँ पर पैंतालीस पर निकालें, वन टेन पैंतालीस का मान एक हो गया और सीकेंट पैंतालीस का वर्गमूल दो, वन कोट पैंतालीस का एक हो गया और कोसेक पैंतालीस का वर्गमूल दो। तो आपके पास कितना आ गया, दो प्लस वर्गमूल दो और दो माइनस वर्गमूल दो। तो a plus b a minus b, a का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, तो चार माइनस दो दो। ये आपको ऑप्शन के अंदर ही है, कौन सा ऑप्शन आ जाएगा आपका, सी। ठीक है, ये आंसर बन जाएगा आपके पास। इसके बाद देखते हैं हम नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन, उसको हम किस ढंग से सॉल्व करेंगे। हमारे पास आपको दिया गया secant A plus tan A into one minus sine A. ठीक है, तो सीकेंट देखिए आपके पास सीकेंट पैंतालीस का मान क्या होता है, वर्गमूल दो और टेन पैंतालीस का एक। ठीक है, और दूसरी तरफ आपके पास एक और साइन पैंतालीस का मान कितना होता है, वर्गमूल सॉरी एक बटा वर्गमूल दो। ठीक है, अब आपके पास इनकी गुना करनी या उनका पहले लघुत्तम ले लें फिर कर लें, सीधी ही गुना कर लें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। वर्गमूल दो को एक से गुना किया वर्गमूल दो, वर्गमूल दो को इससे गुना किया, ठीक है, वर्गमूल दो को एक से गुना किया वर्गमूल दो, फिर एक को कर लेते हैं पहले एक से गुना एक। अब क्योंकि माइनस से गुना करूँ दोनों माइनस के, वर्गमूल दो को आपका एक वर्गमूल दो से करेंगे तो माइनस एक, और माइनस एक को से करेंगे तो माइनस एक बटा वर्गमूल दो, एक से एक आपके कट गया आपके पास। ठीक है, अब वर्गमूल दो बटा एक में से एक बटा वर्गमूल दो घटाएंगे आप। आपने इन दोनों का लघुत्तम लिया वर्गमूल दो, इन दोनों की गुना, इसको इससे गुना कर देंगे दो माइनस एक मतलब एक बटा वर्गमूल दो आ गया। ठीक है, बस इन क्वेश्चनों में होता क्या है हमारे पास, हमें ऑप्शन देखने पड़ते हैं कि ये मान किस पर बन सकता है हमारे पास ऑप्शनों के अंदर। हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, सिकेंट ए, दूसरा दिया गया साइन ए, और तीसरा दिया गया आपका कोसेक ए, और चौथा दिया गया आपको कॉस ए। ठीक है, अब देखिए एक बटा वर्गमूल दो ना आपके पास सिकेंट का होता है ना कोसिकेंट का होता, या ये तो साइन का होता है ये कोस का होता है। ठीक है, यहाँ इस क्वेश्चन के अंदर यही कंफ्यूजन हमारे लिए क्रिएट क्रिएट पैदा करती है। आप जब 45 पर सॉल्व करते हैं, हो सकता है आपको एक ही ऑप्शन बने, लेकिन चांसेस हैं कि आपके पास दो ऑप्शन आ जाए। ठीक है, क्योंकि एक बटा वर्गमूल दो साइन पैंतालीस का भी होता है, कोस पैंतालीस का भी होता है। लेकिन अगर आप किसी और पर करेंगे तो फिर आपको एग्जैक्ट मान कोस पैंतालीस या साइन पैंतालीस, जो कोस जिस भी एंगल पर निकालेंगे उसी एंगल के अकॉर्डिंग वैल्यू हमारे पास निकल कर आएगी हमारे पास। ठीक है, कोई और डिफरेंट वैल्यू नहीं बनेगी, इसके अंदर ये रहता है। जैसे अगर मान लीजिए आप इसी क्वेश्चन के अंदर हम करते हैं, आपको दो ऑप्शन बन रहे हैं। अब मैं आपको इसी क्वेश्चन को एक अलग एंगल पर करके दिखाता हूँ। देखो जिनके अंदर पहले, जैसे पहले दो भाग किए हमने, इनमें क्या थे आपके पास चारों ऑप्शन ही वैल्यू वाले थे, तो आप पैंतालीस आपके लिए सबसे बढ़िया था इसके लिए। इनमें जहाँ हमें ये साइन सिकेंट कोसिकेंट आ जाते हैं, यहाँ आपके लिए पैंतालीस आपको कंफ्यूज कर सकता है किसी वैल्यूज़ पर। ठीक है, तो आपने जैसे पहले ऑप्शन में भी देख लेते, आपको पता चल जाता कि 45 डिग्री पर सिकेंट और कोसिकेंट का मान बराबर होता है और 45 पर साइन और कोस का मान बराबर होता है। या तो आपका इन दोनों में से आंसर आएगा या इन दोनों में से आएगा। ठीक है ना, तो हमारे लिए आप सॉल्व कर पा रहे हैं तो वो तो बहुत अच्छी बात है, इस सेकंडों में सॉल्व कर पा रहे हैं। नहीं कर पा रहे हैं तो एंगल कैसे पुट करें, फिर वहाँ क्लियर कर लें कि 45 की जगह कोई और ही एंगल भरेंगे हम। कैसे देखें, अब आपको सेकेंड दिया गया था, मान लीजिए हम 60 डिग्री भरते हैं, सेकेंड 60 प्लस टेंजेंट 60 वन माइनस साइन साठ। सेकेंड साठ का मान देखिए अगर हम, ठीक है, हमारे पास सेकेंड साठ का मान कितना होता है, सेकेंड आपका कोस का उल्टा होता है, ठीक है, कोस साठ का। और कोस साठ के लिए आपको टेबल याद हो तो जीरो तीस पैंतालीस साठ, साठ वाला ये लाइन होगी हमारी फिंगर होगी, उसके बाद एक उंगली है तो एक का वर्गमूल एक बटा में दो, ठीक है, और दो बटा में एक, एक बटा दो का उल्टा क्या बन जाएगा दो। टेंजेंट साठ का मान कितना होता है हमारे पास वर्गमूल तीन, एक, और साइन साठ का मान कितना होता है हमारे पास, साइन साठ के लिए हमें पहले की फिंगर देखने, पहले कितनी फिंगर्स हैं तीन, तो वर्गमूल तीन बटा दो ये आ जाएगा। अब इन दोनों की गुना करें, दो को एक से गुना किया दो प्लस वर्गमूल तीन से गुना किया वर्गमूल तीन, दो को इससे गुना किया आपके पास दो से दो कट जाएगा, क्या ला क्या रह जाएगा वर्गमूल तीन, इससे गुना किया माइनस वर्गमूल तीन को वर्गमूल तीन से तीन बटा में दो, ये कट गया आपका, दो में से तीन बटा दो घटाया कितना आ गया एक बटा दो।
अब आप देखें किसका मान, सिकेंट साठ का मान दो होता है तो ये नहीं हो सकता। साइन साठ का मान वर्गमूल तीन बटा दो होता है, ये नहीं हो सकता। कोसेक साठ का मान, ठीक है, आपके पास दो बटा वर्गमूल तीन होता है तो ये नहीं हो सकता। और कोस साठ का मान एक बटा दो होता है, ठीक है, तो डेट मीन्स इसका, ये किसका आंसर बनेगा, कोस ए, मतलब कोस साठ बनना था ना, तो आपके ऑप्शन के अकॉर्डिंग कोस ए, क्योंकि ए हमने साठ डिग्री मानकर चले हैं, that means आपका डी ऑप्शन बन जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से आपको लास्ट वाला करना है। लास्ट वाले भाग में देखिए आपके पास क्या चीज़ दी गई है, उन्होंने इसी तरीके से आपको सॉल्व करने के लिए दिया गया है। वैसे तो इसमें आपकी डायरेक्ट सर्वसमिका बन जाती है, लेकिन इसमें भी ख्याल रखेंगे कि आप ऐसा मान भरेंगे जिसका मान पैंतालीस ना हो, क्योंकि आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें पैंतालीस के अकॉर्डिंग हो सकता है कि शायद एक से ज़्यादा ऑप्शन बन रहे हो, ठीक है ना, क्योंकि आपको चार ऑप्शन क्या दिए गए हैं इसके अंदर, सेकेंड स्क्वायर ए, इसका मान पैंतालीस का वर्गमूल दो होता है, तो वर्गमूल दो का वर्ग दो मीन्स दो उत्तर आना चाहिए। दूसरा ऑप्शन माइनस एक, ये अलग हो गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कोट का वर्ग और टेन का वर्ग, कोट और टेन अगर एक आया आपके पास, एक आया तो पैंतालीस, कोट पैंतालीस और टेन पैंतालीस का मान एक होता है और एक का वर्ग एक होता है, तो आपके पास एक वाली वैल्यू पर ये दो ऑप्शन हो सकते हैं। उन दो ऑप्शनों से बचने के लिए हम किसी और कोण पर मान को सॉल्व करेंगे, वैल्यू को हल करने की कोशिश करेंगे। कैसे देखिए हमारे पास, जैसे मान लीजिए आपको दिया गया one plus tan square A upon one plus cot square A, आपने टेन की जगह रखा एक बटा वर्गमूल तीन, मान लो तीस का मान रख लेते हैं हम, कोट का वर्गमूल तीन, तो आपके पास एक बटा एक बटा तीन हो गया और वन प्लस तीन हो गया। तो इनको अगर आप देखेंगे ऊपर चार बटा तीन नीचे चार बटा एक मान लो इसको, बटा में कुछ नहीं है तो एक चार बटा तीन मान लो, चार बटा तीन पलट जाएगा तो चार बटा एक, एक बटा तीन, तो ये किसका वर्ग हो सकता है, क्योंकि नीचे एक बटा तीन तो आपका ना ये है ही नहीं, ये ऑप्शन तो होगा नहीं। और सिकेंट के अंदर आपके पास किसी भी चीज़ का मान एक बटा वर्गमूल तीन तो बनता ही नहीं, उसका वर्ग कर दें तो ये भी नहीं हो सकता। कोट और टेंजेंट के अंदर देखना हमें एक बटा वर्गमूल तीन का वर्ग तीस डिग्री पर, क्योंकि तीस का मान भरा ना, ये किसका है, टेंजेंट तीस का मान एक बटा वर्गमूल तीन बना था, ठीक है, तो ऑब्वियसली आपका ऑप्शन क्या होगा, टेंजेंट वर्ग का वर्ग होगा, तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा आपका, ठीक है। ये आप बिना सॉल्व किए, ठीक है, वैल्यूज़ के आधार पर किसी भी कोण को भरकर आप आंसर निकालना चाहे निकाल सकते हैं, लेकिन अगर ऑप्शंस भरकर सॉल्व करना चाहें तो आप क्वेश्चन को सॉल्व करके भी कर सकते हैं। ऐसे ही हम आगे एक्सरसाइज के कुछ क्वेश्चंस देखते हैं हमारे पास, जो हम एक्सरसाइज का फोर्थ क्वेश्चन कर रहे थे, अब फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन के फर्स्ट भाग में इनमें हमें सॉल्व ही करना है, क्योंकि हमें एक भाग को दूसरे भाग के बराबर सिद्ध करने के लिए कहा गया है। कहना निम्नलिखित सर्वसमिकाएं सिद्ध कीजिए जहां वे कोण जिनके लिए व्यंजक परिभाषित है न्यून कोण है, मतलब जो कोण है वो न्यून कोण है, अधिक कोण पर बात नहीं की गई है।
इन्होंने स्पेशल मेंशन भी किया आपका, अगर ना भी मेंशन किया गया होता तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं थी। हमें कोस माइनस कॉट थीटा का वर्ग one minus cos theta upon one plus cos theta के बराबर प्रूफ करना है। तो हम इसकी लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड क्या कहती है, आप पहले जो लिखा गया उस रकम को लिख देंगे। हमारा टेक्निक क्या कहती है, आप सबसे पहले उनको साइन कोस की फॉर्म में बदलें। कोसेक क्या होता है, साइन का उल्टा, तो इसको वन बाई साइन लिख देते हैं हम। और कोट क्या होता है हमारे पास, कोस का उल्टा, तो इसको हम कोस बाई साइन लिख देंगे, सारे का वर्ग। तो आपके पास अंदर उसके बाद लघुत्तम लें या फार्मूला लगाएं, लघुत्तम मिल रहा है हमारे पास क्योंकि बटा में रकमें बन रही हैं तो लघुत्तम बन रहा है हमारे पास। साइन थीटा आपका लघुत्तम हो जाएगा, ऊपर वन माइनस कॉस थीटा का वर्ग। तो ऊपर तो हमें कॉस थीटा माइनस में एक बार चाहिए, ये दो बार है तो हम इसको दो बार लिख देते हैं ताकि अगर कोई कटता हुआ तो काट देंगे। और नीचे साइन का वर्ग है, ठीक है। ऊपर तो आपके पास वन माइनस कॉस थीटा का वर्ग, चाहे इकट्ठा करके लिख लें चाहे दो बार फैला के लिख लें, एक ही बात है हमारे पास। और साइन के वर्ग का फार्मूला क्योंकि कोस में चाहिए अपने को, वन माइनस कॉस का वर्ग, और वन आपका वन का वर्ग वन ही होता है, इसलिए इसको ए वर्ग ए स्क्वायर मान लेते हैं, ए का वर्ग माइनस बी का वर्ग। ये आपके पास क्या बन जाएगा, इसको दोबारा हम जैसे खोल के लिख लेते हैं ताकि कटने में आसानी रहे। आपके पास one minus cos theta one plus cos theta, A minus B A plus B, आपका ये कट गया। तो बचा क्या आपके पास, वन माइनस कॉस थीटा और वन प्लस कॉस थीटा। आपको यही प्रूफ करना था, मतलब equal to right hand side, ठीक है। आपका ये पोर्शन बराबर हो गया, क्वेश्चन भाग बराबर प्रूफ हो गया। ऐसे ही हम देखते हैं हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो, उसके अंदर हमें क्या करना है, इसमें क्या दे रहा है आपको, आपको दिया गया क्वेश्चन नंबर दो के अंदर फिर पांचवें भाग के, पांचवें सवाल के दूसरे भाग के अंदर कोस और आपको हर के रूप में दिया गया वन प्लस साइन ए, अंश के रूप में दिया गया वन प्लस साइन ए और हर के रूप में दिया गया कॉस ए। हमें प्रूफ करना है दो सेकेंड ए, ठीक है। अब हमारे पास देखिए पहले ही आपके पास लेफ्ट हैंड राइट साइड के अंदर साइन कोस की फॉर्म में है, तो आप लेफ्ट हैंड साइड लेंगे, सबसे पहले ये रकम लिखेंगे, उसके बाद इनका लघुत्तम लेंगे। अगले स्टेप के अंदर हम यहाँ पर इनका डायरेक्ट लघुत्तम ले लेते हैं, ठीक है। दोनों ही अलग अलग है तो दोनों ही लघुत्तम के रूप में आ जाएंगे। जब दोनों ही लघुत्तम के रूप में आ जाते हैं तो आपको पता है, चाहे आप डायरेक्ट गुना कर दें इनकी, क्रॉस गुना, कोस को कोस से गुना करके क्या बन गया आपके पास, कोस का वर्ग प्लस वन प्लस साइन को वन प्लस साइन ए से, तो वन प्लस साइन का वर्ग। तो आपके पास क्या आ गया, कोस का वर्ग ए प्लस बी का वर्ग, ठीक है, ए का वर्ग वन का वर्ग वन प्लस साइन का वर्ग बी का वर्ग प्लस दो ए बी, दो को वन से गुना करके वन दो ही आएगा, साइन ए से गुना करके दो साइन ए आ गया आगे, और नीचे आपके पास क्या है, one plus sine A into cos A. अब साइन का वर्ग प्लस कोस का वर्ग ये किसके बराबर होता है, हमारे पास एक के बराबर होता है, तो हम इसको एक प्लस एक प्लस दो साइन ए कर देंगे और नीचे one plus sine A into cos A, और एक प्लस एक क्या हो गया हमारे पास दो, तो दो प्लस दो साइन ए, नीचे one plus sine A into cos A, ठीक है। उसके बाद हम देखें, क्योंकि दो हमारा कॉमन निकल सकता है, आप किसी भी फॉर्मूले का यूज़ कर रहे हैं, आप साइड में लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। जैसे आपने यहाँ पर कोस का वर्ग प्लस साइन का वर्ग बराबर एक प्रयोग किया, तो आप यहाँ पर लिखना चाहें बराबर में लिख सकते हैं, नहीं लिखना चाहेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है। ये सिर्फ इस चीज़ के लिए कि आगे आप जब दोबारा आप देखें तो आपको याद रहे कि आपने किस ढंग से क्वेश्चंस को किया था। दो आपने कॉमन लिया तो वन प्लस साइन ए हो गया, ठीक है, अपॉन आपके पास वन प्लस साइन ए और इसके साथ गुना में कॉस ए है। One plus sine A, one plus sine A आपका कट गया, आपके पास क्या बचा, दो बटा में कोस का वर्ग, और कोस बटा में है आपके पास नीचे है हर के रूप में है, तो आपका अगर अंश रूप में लेके जाना हो तो कोस किस, कोस किसका उल्टा होता है, सेकेंड का, दो सेकेंड है। यही आपको बराबर में प्रूफ करना है, मतलब बराबर में राइट हैंड साइड, ठीक है। ये हमारे पास हमारा प्रूफ हो जाता है कंसेप्ट। इसके बाद देखते हैं हम हमारे पास हमारा नेक्स्ट भाग, उसको हम किस प्रकार से करेंगे। तीसरे क्वेश्चंस, तीसरा भाग पांचवें क्वेश्चंस का, इसके अंदर देखिए आपको क्या दिया गया है, tan theta one upon one minus cot theta. अगर हम बुक में देखते हैं tan theta mine upon one minus cot theta plus cot theta upon one minus tan theta, तो आपके पास दो अलग अलग दिए गए हैं और उनको one plus secant theta cos theta के बराबर प्रूफ करना है। आपको वैसे तो ये संकेत भी दे रहा है कि साइन कोस की फॉर्म में बदलें, लेकिन हमने तो नियम ही बनाया हुआ है सभी क्वेश्चंस के लिए, ठीक है। हम क्या करेंगे, इसकी आप रकम लिखने के बाद लेफ्ट हैंड साइड को अभी हम शुरू नहीं करेंगे, हम सबसे पहले सॉल्व कर रहे हैं tan theta one by one mine sorry upon one minus cot theta, और इनको साइन कोस की फॉर्म में बदल कर टेंजेंट आपका साइन बाय कोस हो गया, कोट आपका कोस बाय साइन आ गया, ठीक है। ऊपर आपके पास साइन बाय कोस थीटा है, नीचे आप क्या करेंगे, इन दोनों का लघुत्तम ले लेंगे, वन और साइन का लघुत्तम साइन हो जाएगा, तो क्या बन गया आपके पास, sine theta minus cos theta, ठीक है, ये आ गया आपके पास।
ठीक है, हमारा ध्यान दें, tan theta upon one minus cot, हम उसके एक भाग को सॉल्व कर रहे हैं। टेन आपके पास sine minus sine upon cos हो गया, वन का वन, कोट आपके पास कोस बाई साइन हो गया, आपका साइन बाई कोस, और नीचे हमने लघुत्तम लिया तो साइन थीटा लघुत्तम हो गया, साइन माइनस कॉस थीटा। अब आपके पास ये रकम अगर ऊपर चली जाती है हमारे पास रकम पलट कर, ऊपर क्या आपके पास साइन बाई कोस है और ये रकम पलट के ऊपर चली गई तो साइन आपका ऊपर चला गया और बटा में नीचे क्या आ गया, साइन माइनस कॉस थीटा। ठीक है, मतलब आपके पास क्या बन गया, साइन का वर्ग upon cos theta into sine theta minus cos theta. हम क्या करेंगे इसी प्रकार से आपके पास दूसरा क्या दिया गया, cot theta one minus tan theta. आप देख रहे हैं क्योंकि टेन होता है साइन बाई कोस और कोट होता है कोस बाई साइन, मतलब आपकी जहाँ साइन है वहाँ कोस आ जाएगा, जहाँ कोस है वहाँ साइन आ जाएगा। जब हम क्वेश्चन को शुरू करेंगे, आप इसको सॉल्व करना चाहें इसी ढंग से द्वारा तो सॉल्व कर लें, या डायरेक्ट लिखना चाहें, क्योंकि आपको पता है स्टेटमेंट जब आप शुरू क्वेश्चन को शुरू कर रहे हैं, साइन की जगह कोस, कोस की जगह साइन आएगा, तो आंसर में भी यही होगा, साइन की जगह कोस और कोस की जगह साइन, साइन की जगह कोस और कोस की जगह साइन, ये बन जाएगा हमारे पास। ठीक है, अब आपने इनको लिखने के बाद, सॉल्व करने के बाद जो हमें प्रूफ करना है उसकी लेफ्ट हैंड साइड पोर्शन लेंगे। हम इसका फोर्थ भाग कर रहे हैं। ठीक है, पहले आपने स्टेटमेंट लिखी, फिर इस क्वेश्चन के भाग को हम स्टार्ट कर लेंगे, सॉल्व करना शुरू कर लेंगे। ठीक है, उसके अकॉर्डिंग फिर हम इसको देखेंगे क्वेश्चंस को, सॉरी थर्ड भाग कर रहे हैं हम। ठीक है, अब देखते हैं हम कि क्या कहा गया हमें लेफ्ट हैंड साइड के अंदर, उसके अकॉर्डिंग हम लिखते हैं क्वेश्चंस को। हमने लेफ्ट हैंड साइड ली, लेफ्ट हैंड साइड में क्या दे रहा है आपको, tan theta upon one minus cot theta plus cot theta upon one minus tan theta. ठीक है, अब आप पोर्शन इसकी जगह यूज़ कर देंगे। आपके पास क्या चीज़ है, इसकी जगह आपके पास ये पोर्शन आ गया और इसकी जगह आपके पास क्या आ जाएगा, कॉस के थीटा, ये जो नीचे पड़ा है हमारे पास sine theta into cos theta minus sine theta. ठीक है, ये लिख लिया हमने। अब हम क्या करेंगे इन दोनों का, क्योंकि दो अलग अलग रकमें बन गई, पहले टेन और कोट की फॉर्म में लेते तो लघुत्तम में हमें दिक्कत क्रिएट करते हैं। ठीक है, प्रॉब्लम आती है हमें। अभी हम यहाँ पर क्या करेंगे, साइन कोस की फॉर्म में हम इनके लघुत्तम ले लेते हैं। इनके लघुत्तम लेंगे तो देखिए हम हमारे पास कोस और साइन ये तो दोनों आपके पास हैं ही अलग अलग हैं तो बाहर वाले लेनी पड़ेंगे। और अंदर देखें sine minus cos cos minus sine mean सिर्फ आपके पास माइनस का ही फ़र्क है, ठीक है। तो माइनस के फ़र्क के कारण हम क्या करेंगे, हम साइन माइनस कोस इस ब्रैकेट वाले को ले लेते हैं ताकि दूसरे के साथ माइनस का निशान लगा देंगे। अब इस रकम को जब इससे भाग करें, कोस कट जाएगा, साइन माइनस कोस कट जाएगा, बचा क्या साइन अकेला, तो साइन को साइन के वर्ग से गुना कर दिया तो क्या आ जाएगा, साइन का घन माइनस, जब हम इससे भाग करेंगे साइन कट जाएगा, साइन माइनस कोस या कोस माइनस साइन, तो माइनस का फर्क हुआ तो माइनस का बीच में निशान लगा दिया हमने प्लस की जगह, और कोस बचा तो कोस को कोस वर्ग से गुना करेंगे तो क्या आएगा, कोस का घन, ठीक है। अब हम आगे इसका फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे, ए माइनस बी का वर्ग हमारे पास, ठीक है। ए माइनस बी का वर्ग क्या कहता है हमें, वो देखिए, ये क्या कह रहे हैं, A minus B into A का घन माइनस बी का घन हो गया ना, तो ए माइनस बी, ए का वर्ग प्लस बी का वर्ग प्लस ए बी बटा में आपके पास यही है साइन माइनस कोस का, आपके पास ये सेम कट गया, साइन का वर्ग प्लस कोस का वर्ग एक होता है हमारे पास, तो एक plus sine theta cos theta और बटा में cos theta into sine theta. अब हम क्या करेंगे, जब बटा में एक रकम रह जाए हमारे पास प्लस माइनस के निशान के बिना हो, प्लस माइनस के निशान के साथ हो तो हम हर का परिमेयकरण करते हैं, कर सकते हैं, और बिना हर, हर आपके प्लस माइनस के निशान के साथ हो तो ऊपर वाली रकमों में हमेशा उन सभी के साथ अलग अलग कर दें। तो एक बटा में कॉस और sine theta plus sine theta cos theta बटा में आपके पास cos theta into sine theta, sine से साइन कट गया, कोस से कोस कट गया आपके पास, ठीक है। तो कट के हमारे पास दूसरी तरफ तो एक का ही निशान, एक आ गया बन गया हमारे पास, मीन्स प्लस वन, और वन बाई कोस क्या होता है सिकेंट, और वन बाई साइन क्या होता है हमारे पास कोसेक। तो आपको यही प्रूफ करना था, one plus secant theta plus cosec theta बराबर में, तो एक प्रकार से आपका क्या आ गया ये बराबर में राइट हैंड साइड, क्लियर। इस तरीके से आप अपनी एक्सरसाइज फाइव पॉइंट तीन, आठ पॉइंट चार के सॉरी पाँचवें क्वेश्चन के तीसरे भाग तक करके देखेंगे, ठीक है। हमारे पास हमारा एक उदाहरण पंद्रहवां उदाहरण रह गया है, उस उदाहरण को हम अपने अगली वीडियो अगली क्लास के अंदर देखेंगे, ठीक है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक करें, आप किसी भी प्रॉब्लम के लिए कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ इसको ज़रूर शेयर करें, ठीक है। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब भी करें, ठीक है। ओके, थैंक यू स्टूडेंट्स. मेरा channel VijayJakhal BansalMath. Okay, thank you.